एक साल पहले तक कहा जाता था कि हमास के लड़ाके सिर पर कफन बांद कर चलते हैं कहा जाता था कि हिजगुला के 50,000 लड़ाकों ने इसराइल पर हमला बोल दिया तो इसराइल रोक नहीं पाया था लेकिन पिछले एक साल में इस गहावत को बदल कर रख दिया है हमास और हिजबुल्ला के नाम से इसराइल को टड़ाने वाले अब खुद खौफ के साय में जी रहे हैं हमास और हिजबुल्ला की बात तो छोड़ी है इन दोनों आतन की संगट्नों के पालने पोसने वाला इरान खुद इसराइल के नाम से खौफ में है अपने दो-दो चीफ की हत्या के बाद अब हमास ने तैय किया है कि संगट्न के नए मुक्या की पहचान दुनिया में छिपा कर रखी जाएगी क्योंकि इसराइल ने पहले हमास चीफ इसलाइमाइल हनिया को जहन्नुम पहुचाया इसके ढ़ाई महिने बाद हमास के नए चीफ यहया सिन्वार को भी उसी के पास भेज दिया इसके बाद हमास के नए चीफ की रेस में कई नाम सामने आए जिसमें खलील अलहया, खालिद मिशाल, मुसा अभी मरजौक, जहीर जबरीन, मुहम्मद इसमाईल दर्विश इस पद के प्रमुक दाविदार माने गए इन पांचों में से एक कुस संगटन का सरगना चुनने का फैसला करने से पहले, हमास ने एक बड़ा फैसला किया, कि इस बार गो अपने नए चीफ का नाम सीकरिट रखेंगे, ताकि इसराइल को ये पता ही ना चल पाए कि हमास का नया चीफ कौन है, जिससे कि इसराइल उस खौफ से भर गई है, 27 सितंबर को हिजबुला चीफ हसन असरल्ला मारा गया, उसके 24 घंटे के भीतर ही यानि 28 सितंबर को हिजबुला को नया चीफ खलीर यासी मारा गया, उसके 6 दिन बार 3 अक्टूबर को हिजबुला के 30 नए चीफ हाशिम सपीद्दीन को भी इसराइल ने म की कासिम ने लेबनान छोड़कर फिलहाल इरान की राज़ानी पहरान में पनागी है। इसराइली न्यूस वेबसाइट यरुशलम बोस्ट ने अमीराती वेबसाइट अरम न्यूस के हवाले से दावा किया है। तोड़कर रगदी है वेबसाइट न्यूस वेबसाइट इरान ने इसराइल पर जो हमला किया उसके बाद इसराइल बदला लेने की तैयारी में लगा है। हमला हो रहा है और रॉकेट से भी हमला हो रहा है। खुद बेंजमिन नितन्याहू ये कह चुके हैं कि इसराइल साथ मोर्चे पर लड़ाई लड़ रहा है। एक तरफ हमास है, दूसरी तरफ होती हैं, फिर हिजबुला है लबनान में, एराक में मौझूद मिलीशिया के गुठ हैं और उनके जरिये प्रोक्सी वार लड़ रहा इरान भी है। लेकिन अब नितन्याहू या कहें कि इसराइल के सामने युद्ध का एक और मोचा खुल गया सा लगता है। और वो है भेदियों से निपटने का। दरसल टेलीग्राम पर हाल में एक सीक्रेट प्लान लिख हुआ। ये प्लान इसराइल की तरफ से इरान पर लिए जाने वाले एक्शन से जुड़ा हुआ था। अब ये प्लान क्या था क्या इसराइल ने कोई प्लान दूसरे देशों से साजा किया या फिर बात कुछ और है इसे यहां समझना बेहद एहम हो जाता है क्योंकि ये टॉप सीक्रेट अमेरिकी इन्फॉर्मेशन थी जो अमेरिकी खुफिया एजियंसियों की तरफ से तयार कही है दर सियने ने एक अमेरिकी अधिकारी से बात की जो इसे बेहद ज्यादा जनक बता रहे हैं सबसे बड़ी बात तो यह है कि दस्तावेशों में टॉप सीक्रेट दिखाया गया यानि कि ऐसे निशान इस पर बने हुए थे जो या तो अमेरिका या फिर उसके फाइव आईज के पास ही होने चाहिए अब फाइव आईज कौन है ये जानना जरूरी है इसमें अमरिका के अलावा आस्ट्रेलिया कैनेडा न्यूजिलेंड और ब्रिटन आते हैं अब सवाल यह है कि लीक डॉक्यमेंट्स जो है उसमें ऐसा है क्या तो इन दस्तावेशों में एरा के खिलाव हमले के लिए इसराइल की तैयारियों की जानकारी है एक दस्तावेश में कहा गया कि योजनाओं में इसराइल के द्वारा गोला बारूत को इधर उधर ले जाना शामिल है एक अन्या दस्तावेश के बारे में बताया गया कि इसे राश्ट्रिय सुरक्षा एजि इसमें हवा से सता पर मार करने वाली मिसाइलों से जुड़े इसराइली वायुसेना के अभ्यास की रूप रेखा तक दी गई है अब अमेरिका हैरान और परिशान दोनों है इस बात को लेकर कि ये जो दस्तावेज हैं इन तक किसकी पहुँच थी हलाकि अभी ओफिशली इसक कुछ भी बताया नहीं जा रहा है लेकिन एक बात तो तय है कि ये मामला अब बहुत भारी नतीजे ला सकता है जंग का रुक भी बदल सकता है वैसे ये भी हो सकता है कि कि किसी वार टैक्टिक्स का नतीजा हो या हिस्सा हो लेकिर इसमें कोई सचाई है तो जाहिरे इसे आएगा इसके बाद भी क्या होगा ये बड़ा दिल्चस्प रहने वाला है क्योंकि इसराइल जिसे अमेरिका का फुल सपोर्ट हासल बताया जाता है उसी के सबसे सुरक्षित माने जाने वाले पेंटागन से रिपोर्ट लीग हो जाना और कथित रूप से वो रिपोर्ट जो बड़ी दरार के रूप में भी दिखा जा सकता है लीग दस्तावेजों में बताया गया कि 8-16 अक्टूबर के बीच इसराइल की तीनों सेनाओं ने फाइनल ड्रिल की आखरी चरण में एयर बोन वार्निंग और कंट्रोल सिस्टम वाले विमानों और लड़ाकू जट के और ड्रोन को शामिल किया गया था। अतिना ही नहीं हवाई हमले के साथ जमीनी हमले की भी पूरी तयारी कर ले गई थी और तो और प्रॉकसी वार के लिए भी सूसल फोर्स तयार की गई यह स्पेशल फोर्स बताई गई और भी बहुत कुछ इस रिपॉर्ट में बताया ग नाव एक बड़ा कारण हो सकते हैं और अगर ये रिपोर्ट लीक होती है तो जाहिर है इससे बाइडन प्रिशासन पर भी इसराइली भरोसे के डगमागाने का खत्रा पैदा होता है हाला कि असल बात अभी सामने नहीं आ पाई अमेरिका से खबर तो यही है कि इसमें अमेरिका चिंता में है और इसकी जाच करा रहा है यानि की दस्ताविजों के सच होने या फिर परजी होने जैसी कोई बात अभी सामने नहीं आई है ना इससे कबूला जा रहा है ना इससे इ गेर कर दिया गया हो लेकिन उसके पास लड़ने की ताकत और स्ट्रेटरजी दोनों मौजूद है हाला कि तीन में से दो ड्रोन गिरा दिये गए लेकिन एक ड्रोन नितन्याओ की घर पर हमला करने में काम्याब रहा तो क्या ये एक बड़ा सीक्यूरिटी लीकेज नहीं है या याहू ने इस हमले के बाद वार्निंग हिजबुला को जारी कर दिये और साफ तोर पर कह दिया है कि उसने ऐसा करके बिलकुल अच्छा नहीं किया और इसके नतीजे उसे भुगतने पढ़ेंगे आने वाले दिनों में हाला कि इस से ये साफ हो गया है कि इसराइल कई मोचो पर साथ से ज्यादा मोचो पर जंग लड़ा है और फर्क इतना है कि इसराइल को इसकी कबर अभी अभी लगी है जबकि दूसरी तरफ रूस ने ये साफ कर दिया है कि अगर इसराइल की तरफ से इरान पर हमला होता है तो अमेरिका भी इसमें शामिल होगा और अगर शामिल होता है तो रूस भी इरान के साथ मैदान में खड़ा मिलेगा जबकि नाटो देश तर्की भी इरान के साथ खड़ा हुआ नजर आ रहा है तो एक नया सीनेरियो मिडिल इस्ट में फिर से बनता हुआ दिख रहा है हलाकि इस बीच चर्चा उस सुरंग वाले वीडियो की हो और बताया गया कि जो वीडियो सामने आया वो उसके कुछ देर पहले का है जब उसे मार गिराया गया आईडियेफ नहीं इसे जारी किया जिसमें सिनवार अपनी बीवी और बच्ची के साथ नजर आ रहा है खबर तो ये भी मिल रही है कि सिनवार की डेड बॉडी का सौधा अब आईडियेफ हमास के चंगल में फसे इसराइली बंधकों को छुडाने के लिए कर रही है क्योंकि जानकारे के मताबिक हमास चीफ की मजार उसकी तरफ के लोग बनाना चाहते है और इसके बदले बंधकों को रहा कराने की कोशिश में आईडियेफ लगी हुई